एक सौ इक्यावन। आप अपने आप को अकेला और बेसहारा क्यों महसूस करते हैं? जब सतगुरु और शब्द हमेशा आपके साथ और आपके अंदर हैं और आपकी राह देख रहे हैं। जब लोग आपको आवाज़ देते हैं तो आप उत्तर देते हैं, या जब वे आपको बुलाते हैं तो आप जाते हैं। पर अब समय आ गया है कि आप सदगुरु का बुलावा सुनें और उनकी ओर बढ़ें, ताकि आपकी अकेलेपन की भावना सदा के लिए दूर हो जाए। जैसा आपने लिखा है, लोगों की बेरुखी और खुदगर्जी छिपे हुए वरदान के समान है और इससे आपको धीरे धीरे संसार से विरक्त होने की प्रेरणा मिलनी चाहिए, जिनका दुनिया में कहीं भी ठीक तरह से मेल नहीं बैठता। यदि अवसर मिले तो उनका अंतर में ठीक से मेल बैठ जाता है। सिमरन अर्थात पांच नाम का जाप आंतरिक मंडलों की कुंजी है। सिमरन द्वारा अपनी सुरत को समेटें या तीसरे तिल पर तवज्जो को जमाए रखने की कोशिश करें। इससे आपको शब्द से जुड़ने में आसानी होगी। सिमरन केवल अभ्यास के नियत समय पर ही नहीं, बल्कि दिन के बाकी समय में भी किया जाना चाहिए, खासकर जब आपको अकेलेपन की भावना सताए। ऐसे समय में अंदर कभी साथ न छोड़ने वाले सच्चे मित्र तक पहुंचने की कोशिश करें। आपको जीते जी मौत की घाटी को पार करने की कोशिश करनी चाहिए, अर्थात इस दुनिया में रहते हुए जीते जी मरने का अनुभव करना चाहिए। फिर ना कोई भय रहेगा, ना अनिश्चितता। सदगुरु के चरण कमलों में विश्वास भक्ति की भावना को प्रकट करने का भारतीय मुहावरा है। इसमें और सदगुरु में विश्वास में कोई अंतर नहीं है। एक सौ बावन। मैं आपकी भावनाओं की कद्र करता हूं और मुझे ये जानकर बड़ी खुशी हुई कि अब आप शांति और संतोष का अनुभव करने लगे हैं। सच्ची शांति, आनंद और ज्ञान तभी प्राप्त होते हैं जब हम अंदर जाकर शब्द के साथ एक हो जाते हैं। अगर कर्मों के कानून और धैर्यपूर्वक दुख भोग लेने के महत्व को अच्छी तरह से समझ लिया जाए तो हमें इंसाफ और दया मेहर की बहुत हद तक समझ आ जाती है। वो परमपिता दया मेहर का सागर है। चाहे ये बात अजीब लगे, लेकिन दुख भी हमारे लिए शक्ति का स्रोत हो सकता है और अगर उसे इस समझ के साथ भुगत लिया जाए तो निर्मलता प्राप्त होती है। शिष्य द्वारा सदगुरु के आदेशों का प्रेम प्रतीति के साथ पालन करना ही काफी है। कृपया अपना भजन सिमरन नियमित रूप से करते रहें। दूसरों को पढ़ने के लिए पुस्तकें देना अच्छा है। इस प्रकार संतों की शिक्षा जिज्ञासुओं तक पहुंचती है। ये कार्य प्रचार की दृष्टि से नहीं, बल्कि विचारों को दूसरों तक पहुंचाने की दृष्टि से किया जाता है। केवल वे ही इस ओर आकर्षित होंगे जिनके मस्तक पर धुर का लेख है।
जहाँ तक हबशियों से शादी विवाह करने का सवाल है, हमें इसमें कोई ऐतराज़ नहीं है। संत इस प्रकार के भेदभाव में विश्वास नहीं करते। आत्मा तो सब में समान है, बाकी तो सामाजिक और व्यक्तिगत सुविधाओं का सवाल है। एक सौ तिरपन। हिंदुस्तान आना ज़रूरी नहीं है। खास बात तो अंदर जाना और सदगुरु के नूरी स्वरूप के दर्शन करना है। इसके लिए बाहर की ये दूरी कोई रुकावट नहीं है। सत्संगी को न तो दुनिया में रहने की लालसा होनी चाहिए और न ही दुनिया को छोड़ने की इच्छा। उसे तो ध्यान शब्द में रखना चाहिए तथा जीवन और मृत्यु को सदगुरु पर छोड़ देना चाहिए। सदगुरु बेहतर जानते हैं कि हमारे लिए क्या अच्छा है। शब्द की कमाई से हमारे कर्म जो हमें इस संसार से बांधे रखते हैं धीरे धीरे कट जाते हैं और आत्मा निर्मल तथा हल्की हो जाती है और अपने निज धाम के लिए ऊपर उठने लगती है। हम स्पिरिट और सोल दोनों शब्दों को समान अर्थों में प्रयोग करते हैं। इससे हमारा तात्पर्य उस अविनाशी चेतनता से है जिसे हम आत्मा कहते हैं, जो परमात्मा की अंश है। जो लोग इस मृत्युलोक में सांसारिक इच्छाओं और वासनाओं से बंधे हुए हैं, वे ज़्यादा से ज़्यादा समय के लिए यहाँ ठहरना चाहते हैं। संतों का अनुभव है कि शब्द अभ्यासियों को धीरे धीरे इस मायामय संसार की निस्सारता का आभास होने लगता है और वे ज़्यादा से ज़्यादा चार जन्मों में इस संसार सागर को पार करके अपने मूल स्रोत उस अमर अविनाशी धाम सचखंड पहुँच जाते हैं, जहाँ से वे आए हैं। ये कार्य एक पूर्ण गुरु की संभाल, मदद और रहनुमाई से ही संभव होता है। लोग एक देहधारी पूर्ण गुरु के महत्व और आवश्यकता को नहीं समझते और इसीलिए कई प्रकार की क्रियाओं और अभ्यासों में उलझे रहते हैं। लेकिन आपको इसकी चिंता नहीं होनी चाहिए। आपको रास्ता मिल गया है और आप उस पर चल रहे हैं। एक सौ चौवन। दूसरे लोगों को संतमत के साहित्य को पढ़ने का अवसर देना और उन्हें संतमत के सिद्धांतों से परिचित कराना अच्छी सेवा है, परंतु इसका परिणाम हमारे हाथों में नहीं है। जिनके भाग्य में इस जन्म में नाम लेना लिखा है, वे ही इस जन्म में इस मार्ग पर चलेंगे। बाकी लोग जो संत साहित्य का अध्ययन, संत मत की छानबीन आदि करते हैं, वो आगे के लिए शुभ कर्म कर रहे हैं, जो अगले जन्म में उनकी सहायता करेंगे। अपने मित्रों के लिए ज़्यादा अफसोस न करें। अगर सत्संगी सिमरन द्वारा अपने ध्यान को तीसरे तिल में जमा लेता है और अंदर जाने लगता है, तो सतगुरु से बाहर की दूरी से कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका यही ध्येय होना चाहिए। अगर परिस्थितियाँ अनुकूल हैं और आप यात्रा कर सकते हैं तो आप खुशी से आ सकते हैं, परंतु अंतर में नूरी स्वरूप तक पहुँचने की कोशिश क्यों ना करें। मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती। एक सौ पचपन।
आपने अपने पत्र में अपने सिमरन की जो इतनी सही और स्पष्ट व्याख्या की है, उसे पढ़कर मुझे खुशी हुई। शुरू शुरू में ऐसा ही होता है। यदि आप मेहनत करेंगे तो धीरे धीरे और अधिक सफलता मिलेगी। अपनी प्रगति को ज़्यादा असंतोषजनक न समझें। अगर 60 प्रतिशत सफलता और 40 प्रतिशत संघर्ष या खींचातानी है तो इसका अर्थ ये है कि पासा पलट गया है और अब आपका पलड़ा भारी है। मन कई युगों से बाहर भटकने का आदि हो चुका है और उसे धीरे धीरे ही वश में किया जा सकता है। नियत समय के अलावा बाकी समय भी लगातार सिमरन करते रहना ही इसे वश में करने का अचूक उपाय है और मुझे उम्मीद है कि आप ऐसा करने में सफल होंगे। एक सौ छप्पन। हम सब अपने पिछले अनुभवों और संस्कारों के अनुसार परिस्थितियों को परखते हैं। यही वजह है कि मनुष्य मनुष्य में इतना फ़र्क है। जीवन और उसकी समस्याओं के प्रति उनके दृष्टिकोण में इतना अंतर है। कुछ लोगों का एक निश्चित ध्येय होता है, उनमें उसे प्राप्त करने की लगन होती है और वो उसके लिए मेहनत करते हैं। कुछ अन्य लोग यही जानने की कोशिश में रहते हैं कि वे किस चीज़ के लिए काम करें और किसके लिए ज़िंदा रहें। मन एक बहुत बड़ी और ज़बरदस्त शक्ति है। बेकाबू और बेलगाम हो जाने पर यह हमें परेशानी में डाल सकता है और हमारे सफल सांसारिक या आध्यात्मिक जीवन की संभावनाओं पर पानी फेर सकता है। नियंत्रण और संयम में रहने पर यह हमें सांसारिक और आध्यात्मिक सफलता की ओर ले जाता है। ये आग के समान है जो नौकर के रूप में बहुत लाभदायक और मालिक के रूप में बहुत भयंकर है। ज़िंदगी अर्थहीन नहीं है, इसका एक खास उद्देश्य है। मनुष्य जन्म का मुख्य उद्देश्य ये है कि हम इस जन्म में अपने अंदर, अपने निज घर सचखंड, जहाँ से हम आए हैं, वापस जाने की इच्छा को जागृत तथा विकसित करें और सही मार्गदर्शन में वहाँ पहुँचने की कोशिश करें। ये केवल मनुष्य जन्म में ही संभव है। इसीलिए मालिक ने हमें इतना विकसित और पूर्ण मस्तिष्क दिया है और उसमें रूहानी मंडल रखे हैं। हमारे अंतर में ये मंडल उचित अभ्यास से प्रकट हो सकते हैं। सब आत्मिक अनुभव अंदर होते हैं। खुदा की बादशाहत अंदर ही है। इसीलिए हमें अंदर जाना चाहिए, अर्थात अपने ख्याल और अपनी सुरत को अंदर की ओर मोड़कर सही केंद्र पर ठहराना चाहिए, ताकि हम पहले अपने आप को तथा उसके बाद परमात्मा को पहचान सकें। मन रास्ते की बहुत बड़ी रुकावट है। जैसा आपने लिखा है, मन हमें इस धोखे में रखता है कि हम परमपिता परमात्मा की इच्छा के अनुसार कार्य कर रहे हैं, जबकि सारा समय वो अपनी स्वार्थपूर्ण इच्छाओं और कामनाओं को पूरा करने में लगा रहता है।
सतगुरु और संत संसार में हमारी मदद के लिए आते हैं। वे हमें मन की चालाकियों से होशियार करते हैं और मन को दोस्त बनाने में हमारी मदद करते हैं ताकि ये हमें अपने रूहानी ध्येय की प्राप्ति में सहायता और सहयोग देने लगे। संतों की दृष्टि असीम है। उन्हें सृष्टि के उद्देश्य का पूर्ण ज्ञान है। इसलिए वे हमें सही मार्ग पर लगा सकते हैं और वापस अपने परमपिता के पास पहुँचा सकते हैं। शिष्य का विश्वास और भरोसा जितना अधिक होगा, उसके लिए इस मार्ग पर चलना और बाधाओं को पार करना उतना ही आसान होगा। परंतु मार्ग पर प्रगति के लिए मेहनत उसे खुद ही करनी होगी। संत केवल मार्गदर्शन और मदद करते हैं। इस पत्र में संत मत के सिद्धांतों का मोटे तौर पर वर्णन किया जा रहा है। यदि आपको कोई प्रश्न पूछना हो या किसी और बात को और विस्तार से समझना हो तो निसंकोच मुझे लिख सकते हैं। एक सौ सत्तावन। आपका पत्र पढ़कर प्रसन्नता हुई। मैं आपकी भक्ति तथा अपने आप को संत मत के लिए समर्पित करने की भावना का आदर करता हूँ। पर आप जानते हैं कि हम केवल वही चीज़ दे सकते हैं जो हमारी अपनी है, और समर्पण के मार्ग में यही कठिनाई आती है। हम मन के बारे में लगातार ऐसे सोचते और बात करते हैं जैसे वो हमारा है या हमारे अधीन है। परंतु सच तो ये है कि निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत स्थितियों में हम मन के पंजे में होते हैं, उसके अधीन होते हैं। इस दुखपूर्ण सच्चाई का हमें तब पता चलता है जब हमें कोई ऐसा काम करने के लिए कहा जाता है जिसे हमारा मन पसंद नहीं करता। फिर खींचातानी शुरू हो जाती है। सब रूहानी भेद हमारे अंदर मौजूद हैं, परंतु मन कहना नहीं मानता और अंदर जाने से इनकार करता है या केवल कुछ क्षणों के लिए ही अंदर जाता है, क्योंकि उसे बाहर सांसारिक भोगों और विषय विकारों का आनंद लेने की आदत पड़ी हुई है। इसलिए पहला कदम है लगातार सिमरन द्वारा अंदर जाना और चेतना को नौ द्वारों में से समेटकर तीसरे तिल में लाना तथा उसे शब्द धुन के साथ जोड़ना जो हम सब के अंदर गूंज रही है। सिमरन का भेद नामदान के समय दिया जाता है। आप अपनी सेवा करके ही मेरी सबसे अच्छी सेवा कर सकते हैं। ये सेवा है निष्पक्ष दृष्टिकोण को अपनाना और रूहानी अभ्यास करना, जिसे भजन सिमरन कहते हैं और जिसके बारे में आपको नामदान के समय समझाया जाएगा। आपका भक्ति भाव और आपका दृढ़ निश्चय दोनों ही प्रशंसनीय हैं। कृपया याद रखें कि जो लोग श्रद्धा और विश्वास के साथ कठिनाइयों का सामना करने की कोशिश करते हैं, सतगुरु स्वयं आगे बढ़कर उनकी सहायता करते हैं।
एक सौ अट्ठावन। ये भावना कि हम किसी के भी नहीं हैं, आध्यात्मिक उन्नति में सहायक सिद्ध होती है, क्योंकि तब हमारा इस संसार की वस्तुओं से कोई लगाव नहीं रहता और हम अपने कर्तव्यों को अपनी पूरी योग्यता के साथ परंतु निर्लिप्त भाव से पूरा कर सकते हैं। मैंने आपके अनुभवों के बारे में पढ़ा। कभी कभी हमें कई विचित्र शक्लें नज़र आती हैं, बल्कि कभी कभी कुरूप और भयानक चीज़ें भी दिखाई देती हैं। ये सब हमारे पिछले जन्मों के संस्कारों या दबी हुई भावनाओं की वजह से होता है। पाँच नाम के सिमरन में अपना पूरा ध्यान लगाएँ धीरे धीरे ये सब शक्लें गायब हो जाएँगी। चाहे कितनी ही भयानक शक्ल दिखाई दे, डरने या घबराने की कोई बात नहीं है। जब तक आप पाँच नाम का सिमरन करते रहेंगे, न तो कोई आपको नुकसान पहुँचा सकता है और ना ही आपके पास आ सकता है। इसलिए दिन भर जब भी मौका मिले, सिमरन करना चाहिए, चाहे वो अभ्यास का समय न भी हो। इसी प्रकार जब मन किसी ऐसे कार्य में ना लगा हो जिसमें पूरे ध्यान की आवश्यकता है, तब भी सिमरन करते रहना चाहिए। ऐसा करते रहने से हमारी निरंतर सिमरन करने की आदत बन जाती है और हम स्वप्न में भी सचेत रह सकते हैं। एक सौ उनसठ। आपने ध्यान अथवा चिंतन के बारे में पूछा है। हर एक मनुष्य किसी न किसी समय गहरा विचार या चिंतन करता है, परंतु ये चिंतन किसी सचेत प्रयास के रूप में नहीं होता। लोग अपनी तकलीफों के बारे में, अनजानी बातों के बारे में या आगे क्या होने वाला है आदि के बारे में सोचते रहते हैं। परंतु सत्संगी अपने मन और अपनी आत्मा के विकास के बारे में चिंतन या ध्यान करता है। सही प्रकार के विचार हमें और अधिक अच्छा मनुष्य बनाते हैं, क्योंकि एक निपट दुनियादार भी ये स्वीकार करेगा कि कोई भी कार्य करने से पहले उसके बारे में विचार कर लेना चाहिए। 160 आपने अपने भजन के बारे में जो कुछ लिखा है सब ठीक है, लेकिन बाईं ओर की किसी भी वस्तु पर ध्यान नहीं देना चाहिए, चाहे वो घंटी की आवाज़ हो या कोई और आवाज़। जब आप आगे बढ़ेंगे आपको कई नज़ारे दिखाई देंगे और कई प्रकार की आवाज़ें सुनाई देंगी। बेहतर तो ये है कि आपको जो कुछ भी दिखाई या सुनाई दे उसे बगैर किसी दिलचस्पी के देखें और सुनें तथा अपने मन को कभी भी उसके पीछे ना भागने दें। इन सब में घंटे का शब्द सुनाई देना तरक्की की निशानी है। आपने जिन अन्य आवाज़ों का जिक्र किया है वे शुरू शुरू में सुनाई देती हैं, पर धीरे धीरे आप ऊपर बढ़ेंगे और घंटे की आवाज़ को पकड़ सकेंगे। मैं खुश हूँ कि आपको आसन में बैठने की आदत होती जा रही है, परंतु ये धीरे धीरे करें और जो कुछ भी हो उसके बारे में डरें या घबराएं नहीं। इसमें कोई खतरा या डर नहीं है। सदगुरु हमेशा आपके साथ हैं और आप डरें नहीं। वे कदम कदम पर संभाल करते हैं, परंतु जब तक शिष्य अंदर नहीं जाता इसे इसका पता नहीं चलता। शरीर में से पूरी चेतनता तो क्या, आधी चेतनता को भी समेट लेना बहुत मुश्किल है।
जब चेतनता या सुरत ऊपर की ओर रहती है, तब सिर्फ़ प्राणों से अपने आप होने वाली शारीरिक क्रियाएँ ही होती हैं। जब आप शरीर को या उसके कुछ भाग को भी खाली कर लेंगे तो आपको अंदर और भी नज़ारे दिखाई देंगे और प्रकाश भी बढ़ेगा। अगर आप पूरी लगन और नियमितता के साथ भजन सिमरन में लगे रहेंगे और साथ ही अपने सांसारिक कर्तव्यों को अच्छी तरह से निभाने की कोशिश करेंगे तो आपका सांसारिक जीवन भी सुधर जाएगा। इस मार्ग पर चलने के लिए प्रेम बहुत आवश्यक है। प्रेम जितना अधिक होगा, उतनी ही जल्दी और आसानी से सफलता प्राप्त होगी। ये प्रेम औरों के साथ आपके रोज के व्यवहार और आचरण में भी झलकेगा। एक सौ इकसठ। ढाई घंटे लगातार एक ही समय बैठने के बजाय अभ्यास के समय को सुबह और शाम दो बैठकों में बांटने में कोई हर्ज नहीं। भजन सिमरन का समय नियत करना और उसका पालन करना बहुत अच्छा है और शुरू शुरू में तो ये नियमितता और भी ज़रूरी है। परंतु धीरे धीरे अभ्यासी को एक ही बैठक में कम से कम ढाई घंटे अभ्यास करने की कोशिश करनी चाहिए। भारतीय योगियों की तरह अपने आप को सारा दिन एक ही कमरे में बंद रखने से कुछ न बनेगा। मैं सलाह दूँगा कि आप पूरा ध्यान अपने आप पर और अपने अभ्यास पर लगाएँ तथा औरों के साथ और ख़ासकर स्त्रियों के साथ ज़्यादा मेलजोल न रखें। आपको जो अनुभव हुआ और उसके बाद जो कुछ हुआ, वो काफ़ी हद तक आपके विचारों, भावनाओं और पिछले संस्कारों का अक्स था। ऐसे अवसरों पर आपको अपने ख्याल को आँखों के बीच में स्थिर रखने की कोशिश करनी चाहिए और सिमरन शुरू कर देना चाहिए। अगर आवश्यक हो तो ऐसे अवसरों पर सिमरन धीरे धीरे बोलकर भी किया जा सकता है। यदि काम की दिशा को बदल दिया जाए, अर्थात इस शक्ति को अंतर में भजन सिमरन में लगाया जाए तो ये बहुत लाभदायक सिद्ध होती है। यही सच्चा कायाकल्प है, जिसमें निम्न वृत्तियों के दिशा परिवर्तन तथा उत्थान के फलस्वरूप एक पवित्र व्यक्तित्व उभर आता है। यदि किसी दूसरी तरह से इस वासना को पूरा करने या शांत करने की कोशिश करेंगे तो गलत प्रवृत्तियों में उलझ जाएँगे और इस शक्ति से प्राप्त होने वाले लाभ से वंचित रह जाएँगे। हाँ, समझदारी से चुने हुए फलों और सब्जियों के भोजन से बहुत लाभ होता है और अगर आवश्यक हो तो सर्दियों में इनके साथ सूखे मेवे भी लिए जा सकते हैं। परंतु इन सब बातों का सबसे अच्छा इलाज आँखों के बीच में ध्यान को स्थिर करके सिमरन करना है। एक सौ बासठ। कृपया दुखी और चिंतित न हों, बल्कि अपने संपूर्ण प्रेम और विरह को अंदर जाने में लगाएँ। दूरी तब तक ही है जब तक हम बाहर इस माया में संसार में हैं, पर जब हम अंदर जाकर ऊपरी मंडलों में चढ़ाई करते हैं तो फिर कोई दूरी नहीं रह जाती और वो मिलाप कितना अनमोल होता है। एक सौ तिरसठ।
आपका स्वप्न, हालाँकि मैं ये कहूँगा कि स्वप्नों को अधिक महत्व नहीं देना चाहिए, ये ज़ाहिर करता है कि किस प्रकार सतगुरु शिष्य के अंदर दबी हुई वृत्तियों को बाहर लाते हैं और किस प्रकार उनका उपचार करने की कोशिश करते हैं। इस प्रकार शिष्य को अपनी कमजोरियों का पता चलता है और वो महसूस करने लगता है कि इनसे छुटकारा पाना चाहिए। इस तरह उसे सतगुरु की संभाल का आनंदमय अनुभव होता है। आपको केवल सतगुरु पर ही भरोसा रखना चाहिए और जब भी आप किसी परेशानी में हों या किसी प्रकार का डर लगे तो पाँच नाम का सिमरन करें और बाकी सब कुछ सतगुरु पर छोड़ दें। अगर आप प्रेम और प्रतीति के साथ सिमरन करते रहेंगे तो कोई भी हानिकारक वस्तु या हस्ती सामने नहीं ठहर पाएगी और फ़ौरन दूर हट जाएगी। यदि आप हर रोज़ प्रेम के साथ नियम पूर्वक अभ्यास करेंगे तो सिमरन का असर और भी जल्दी होगा। मैं आपको यही सलाह दूँगा कि संसार और सांसारिक पदार्थों के बारे में ज़्यादा ना सोचें, पर अपना कर्तव्य निभाएँ और अपनी आजीविका कमाएँ और जहाँ तक संभव हो ध्यान को सदगुरु और भजन सिमरन में लगाए रखें। आलस्य और बुरी संगति आध्यात्मिक उन्नति में बाधक है। केवल नामदान के समय दिए गए पाँच नाम का ही सिमरन करना चाहिए। जब शिष्य प्रगति करके पाँचवें स्थान तक पहुँच जाता है, उसके बाद ही सत्पुरुष उसे आगे ले जाते हैं। अभी तो आपके लिए सबसे उत्तम बात सिर्फ़ पाँच नाम का सिमरन करना है। एक सौ चौसठ। ये सच है कि इस संसार में हमारे रिश्ते नाते हमारे पिछले कर्मों और संस्कारों पर आधारित हैं। उन्हें पूर्ण और स्थायी नहीं समझना चाहिए, क्योंकि वे हर जन्म में बदलते रहते हैं। परंतु हमें इस जन्म की परिस्थितियों के अनुसार कर्तव्यों का पालन अवश्य करना चाहिए। हमारा सच्चा पिता सचखंड में है। स्वप्न में हुए अनुभवों को ज़्यादा महत्व न दें। कभी कभी सदगुरु स्वप्नावस्था में सत्संगी के कर्मों का भुगतान करवा देते हैं, परंतु ज़्यादातर स्वप्न पुराने संबंधों, कर्मों या संस्कारों के उभर आने की वजह से होते हैं। फिर भी उनमें ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेनी चाहिए। सत्संगी को विपत्ति या संकट की अवस्था में सदगुरु का ध्यान और पाँच नाम का सिमरन करना चाहिए। एक सौ पैंसठ। मैं आपके गहन अध्ययन और जीवन के ऊँचे उद्देश्यों की प्रशंसा करता हूँ। इस संसार में मनुष्य तो सिर्फ़ कोशिश ही कर सकता है, परंतु अपनी सारी इच्छाओं को पूरा करने में बहुत कम लोग सफल हुए हैं। जब एक वस्तु प्राप्त हो जाती है तो अन्य इच्छाएँ, लालसाएँ और योजनाएँ सामने आ जाती हैं। हमें सदैव अपने असल कर्तव्य को ध्यान में रखते हुए सांसारिक कार्य करने चाहिए। असल कर्तव्य से मेरा अभिप्राय भजन सिमरन से है, जो हमारा सबसे पहला और प्रमुख कर्तव्य है। उसके बाद जो भी अच्छे कार्य कर सकें, करें।
सतगुरु मार्गदर्शन के लिए हमेशा हमारे साथ हैं। अपनी आजीविका के लिए व्यापार या व्यवसाय को चलाने में कोई आपत्ति नहीं, परंतु अपने मन को उसमें अधिक न उलझने दें। उसे सामान्य कार्य की तरह या आजीविका के लिए करते रहें और अपने मन और ध्यान को पूरी तरह भजन सिमरन में लगाकर रखें। इसमें बहुत उलझना उचित नहीं है। संतमत संन्यास लेने या घर बार छोड़ने के पक्ष में नहीं है, बल्कि ये संसार में अपने कर्तव्यों को पूरा करते हुए आध्यात्मिक अभ्यास करने का उपदेश देता है। जैसे जैसे आपको भजन में रस आए और मन में भजन करने की इच्छा बढ़े, भजन सिमरन का समय बढ़ाते जाएँ। भजन के लिए जो रोज ढाई घंटे का समय नियत है, वो समय तो हमें हर हालत में भजन में लगाना ही चाहिए। एक सौ छियासठ। आर्थिक दृष्टि से जीवन का मुख्य सिद्धांत यही है कि मनुष्य अपने पैरों पर खड़ा हो, अपनी योग्यता के अनुसार अपनी आजीविका कमाए और किसी पर बोझ बनकर न रहे। अगर कोई जितना चाहता है उतना नहीं कमा सकता है तो उसे चाहिए कि अपनी ज़रूरतों को कम करे। संतमत की रहनी इस दृष्टिकोण को अपनाने में मदद देती है। एक सौ सत्तासठ। सत्य एक है और वो कम या ज़्यादा मात्रा में हर धर्म में मौजूद है। वास्तव में हर एक धर्म की तह में सत्य और रूहानियत का अंश मौजूद है, परंतु वो कर्म कांडों और रीति रिवाजों की मोटी तह के नीचे दब चुका है। संत मत में अभ्यास द्वारा इस पर्दे को बेध कर उस सत्य अथवा शब्द से जुड़ने की कोशिश की जाती है। एक सौ अड़सठ। अनेक समस्याएँ विश्वास और साहस से हल हो जाती हैं। जो कुछ आप चाहें और जो कुछ आपके लिए उचित हो, करें, परंतु भजन सिमरन को अपना प्रमुख कार्य समझें। नौकरी या व्यवसाय हम इसलिए करते हैं कि ईमानदारी के साथ अपनी रोजी कमा सकें। हक हलाल की कमाई के बिना आध्यात्मिक उन्नति कठिन है। एक सौ उनहत्तर। आपने पाँच नाम के सिमरन के बारे में पूछा है। ये सिमरन सिर्फ़ मन की बाहर भटकने की आदत को छुड़ाने और उसे वश में करने के लिए ही नहीं है। अगर नाम का सिमरन प्रेम पूर्वक ठीक ढंग से किया जाए तो इससे आध्यात्मिक वातावरण बनता है। ये हमें अंतर में उन रूहानी मंडलों से जोड़ता है, जिनमें से होकर आत्मा को सतलोक पहुँचना है। एक सौ सत्तर। हमें अपने अनुभवों का और समय समय पर मन में उठने वाले प्रश्नों का सबसे संतोषजनक हल अंदर तीसरे तिल में पहुँचने पर ही मिलता है। जितना अधिक समय शब्द को सुनने में लगाएँगे, उतना ही आपका आध्यात्मिक ज्ञान स्पष्ट होता जाएगा। शब्द सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, भले ही सिमरन अभ्यास की नींव है। अब आपके प्रश्नों को लेते हैं। पहला, आप प्रार्थना करने के आदी हैं, इसलिए आप उसे जारी रख सकते हैं, परंतु अपने मरीजों का इलाज करते समय या उनके लिए सदगुरु की कृपा की याचना करते समय आप अपनी प्रार्थना सामान्य और निर्लिप्त भाव से करें। मानवता के नाते आप अपने मरीज के भले की कामना कर सकते हैं, परंतु इस भावना को लेकर प्रार्थना ना करें कि वो आपका मरीज है इसलिए उसे अच्छा किया जाए। ये स्वाभाविक है कि हर एक मरीज निरोग या स्वस्थ नहीं हो सकता। मरीजों को अपने अपने कर्म भोगने हैं, फिर भी नेकी को धारण करना और दूसरों की सहायता तथा मानव जाति की सेवा करने की भावना अच्छी बात है। दूसरा, जम्हाई यानी उबासी आने का कोई आध्यात्मिक महत्व नहीं है। ये शारीरिक तथा कुछ हद तक मानसिक अवस्था पर निर्भर करती है और इसका संबंध प्राणों की गति से है, पर हमारा इससे कोई संबंध नहीं। तीसरा, जैसे जैसे आप भजन में आगे बढ़ेंगे और आपको एकाग्रता की आदत पड़ जाएगी, आप ऐसी कई वस्तुएँ देखेंगे, परंतु इन दृश्यों को अपने ध्यान में रुकावट न बनने दें और न ही ध्यान को इनकी ओर जाने दें। एक अच्छे सत्संगी का उद्देश्य तो अपने मन को और सब वस्तुओं की ओर से हटाना और शब्द धुन में लीन करना है, ताकि शब्द के संपर्क से निर्मल होकर वो शब्द के साथ ऊँचे निर्मल रूहानी मंडलों में जा सके। चौथा, आपने लाइट ऑन द आनंद योग नामक पुस्तक से दो उदाहरण दिए हैं। उनका यही भाव है कि इस संसार में पूर्ण गुरु के आदेशों के अनुसार बिताया गया जीवन स्वर्ग के जीवन से भी बेहतर है, क्योंकि स्वर्ग में जब जीव अपने शुभ कर्मों का फल भोग लेता है, तब उसे बचे हुए कर्मों को भुगतने के लिए वापस इस मृत्युलोक में जन्म लेना पड़ता है। परंतु इस धरती पर जीवन ठीक ढंग से बिताने से न सिर्फ हमें यहाँ सुख मिलता है, बल्कि इससे उन ऊँचे आत्मिक मंडलों में जीते जी जाने का अधिकार भी प्राप्त हो जाता है, जहाँ से वापस इस दुनिया में नहीं आना पड़ता। पांचवा, आध्यात्मिकता को शारीरिकता का रूप देने का अर्थ है कि हमें ऊँचे आध्यात्मिक सिद्धांतों को अपने दैनिक जीवन में इस प्रकार लाना चाहिए कि हम दूसरे लोगों के लिए प्रकाश, शांति और सहायता के स्रोत बन जाएँ। सभी संत महात्माओं ने ये उच्च अवस्था प्राप्त की है, परंतु ये तभी संभव है जब हम संसार और इसके मोहजाल से ऊपर उठकर तीसरे तिल में पहुंचकर शब्द में लीन हो जाएँ। छठा, निसंदेह अंदर तीसरे तिल में पहुँचना एक कठिन कार्य है, क्योंकि युगों युगों से हमें बाहर भटकने की आदत पड़ी हुई है।
परंतु एक बार इस मार्ग में पूरी प्रतीति हो जाने और अंदर जाने की परम आवश्यकता को समझ लेने पर यह कार्य इतना कठिन नहीं होना चाहिए। अंत में परिश्रम, लगन और धैर्य की विजय होती है। मन ज़ोर ज़बरदस्ती करने के बजाय समझाने, बुझाने और मनाने को अधिक पसंद करता है। अगर भजन के समय विचार बाहर की ओर जाएँ या सब तरफ़ से आकर इकट्ठा होकर हल्ला बोल दें तो उन्हें प्रेम से एक और हटा दें और दृढ़तापूर्वक कहें, इन सब बातों पर भजन के बाद विचार करेंगे। फिर धीरे धीरे आपको भजन के समय अंदर जाने और बाकी समय सांसारिक कर्तव्य पूरा करने की आदत पड़ जाएगी। इस आदर्श अवस्था को प्राप्त करने के लिए पूरी कोशिश करनी चाहिए। सातवां माता पिता को चाहिए कि वे दृढ़ता, प्रेम और सहानुभूति पूर्वक बच्चों को अनुशासन में रखें, परंतु कभी क्रोध या आवेश में न आए। ये बहुत ज़रूरी है कि उन्हें किसी बात के लिए मजबूर न किया जाए, परंतु उन्हें संतमत को समझने का अवसर और पढ़ने को आवश्यक साहित्य दिया जाए। सबसे बड़ी बात तो ये है कि हमारा अपना जीवन बाकी परिवार के लिए जीती जागती मिसाल होना चाहिए। बच्चे बड़ों का अनुसरण बहुत जल्दी करते हैं। एक सौ इकहत्तर। ये सच है कि सब कुछ पहले से ही प्रारब्ध में लिखा हुआ है, परंतु ये एक सामान्य कथन है और इसके कई अपवाद भी हो सकते हैं। ये अपवाद भी प्रारब्ध के नियम के ही अंग हैं। उदाहरणार्थ, जब पूर्ण संत किसी को दीक्षा देते हैं और उसे अपनी शरण में ले लेते हैं तो उसके भाग्य की धारा काफ़ी हद तक बदल जाती है। इस कथन के भी स्पष्टीकरण की आवश्यकता है, क्योंकि ये बहुत जटिल है और हमारे मन के लिए इसे समझना आसान नहीं है। सत्संगी को सच्ची लगन, विश्वास और भक्ति भाव से अभ्यास करना चाहिए। इससे उसके अंतर में सतगुरु के लिए गहरा प्रेम जागृत होगा। सच्चे प्रेम का अर्थ अपना अधिकार जमाना नहीं है, बल्कि बिना किसी शर्त के अपने आप को सदगुरु की मौज पर पूरी तरह से न्यौछावर कर देना है। केवल वही जानता है कि हमारे लिए क्या अच्छा है। अगर सत्संगी अपने कर्तव्य का पालन करता जाए और सदगुरु के हुक्म में चलता रहे तो उसे किसी बात की चिंता करने की आवश्यकता नहीं। सदगुरु के प्रति सच्चा प्रेम मन को शुद्ध करता है और इस पर लगी मलिनता को काफ़ी हद तक धो देता है। परंतु अगर प्रेम करना संभव न हो या कठिन हो तो सत्संगी को इसे प्राप्त करने के लिए सिमरन द्वारा आँखों के मध्य में एकाग्र होकर शरीर को खाली करने की कोशिश करनी चाहिए।
वर्षों से मस्तिष्क में घर चुके संस्कारों पर विजय पाना अवश्य ही मुश्किल होता है। परंतु शायद आप तस्वीर के दूसरे पहलू को भी जानते हैं कि उन संस्कारों में बदलाव लाना संभव है और अनेक लोगों ने ऐसा किया भी है। जिन्हें संत महात्माओं या पूर्ण पुरुषों के सत्संग का सौभाग्य मिला है, उनके लिए ऐसा करना आसान है। पूर्ण संतों का सत्संग न मिले तो संतों के साहित्य के अध्ययन, सदगुरु के ध्यान, उनके बारे में विचार तथा नाम के ध्यान पूर्वक सिमरन, इन सब का भी वही असर होता है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हमारे मस्तिष्क में उन संस्कारों को इतनी गहरी जड़ जमाने में समय लगा था और ये स्वाभाविक ही है कि उन्हें मिटाने और उनकी जगह नए संस्कार बनाने में भी कुछ समय लगेगा। हाँ, शब्द धुन मन को निर्मल और पवित्र करती है, परंतु सदगुरु की दया मेहर के बिना चंचल और अपवित्र मन उसे पकड़ नहीं सकता। जो आवाज़ें आप सुन रहे हैं, वे वास्तव में सामान्य और बिल्कुल शुरू की हैं और उन्हें शब्द की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। ये आवाज़ें तो केवल शुरुआत हैं, रस्सी का निचला छोर हैं। अगर आप इन आवाज़ों पर ध्यान देते रहेंगे, केवल दाईं तरफ़ से या मस्तक के बीच में से आ रही प्रतीत होने वाली आवाज़ों पर, ना कि बाईं ओर से आने वाली आवाज़ों पर, तो ये धीरे धीरे पहले से अधिक स्पष्ट आवाज़ में बदल जाएँगी। तब कुछ समय बाद आप घंटे की आवाज़ तक पहुँच जाएँगे। तब तक के लिए जो कुछ भी सुनाई दे रहा है, उसे ध्यानपूर्वक सुनते रहें, ताकि और ऊँची वस्तुओं को पाने के योग्य बन सकें। मेरी यही सलाह है। ऊँचे रूहानी मंडलों के प्रेम और आनंद का अनुभव करने के लिए वहाँ पहुँचने की कोशिश करनी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति उन मंडलों के अनुमान और वहाँ की बातों की कल्पना से ही संतुष्ट है तो बात अलग है। उन मंडलों में पहुँचने का मार्ग आपको अपने सदगुरु द्वारा पहले ही बताया जा चुका है। अगर आप में सदगुरु के प्रति गहरा प्रेम है या आप अपनी सुरत को समेट कर तीसरे तिल में ले जा सकते हैं तो आप अवश्य अंतर में सरदार बहादुर महाराज जगत सिंह जी के दर्शन कर सकते हैं और उनसे बातचीत भी कर सकते हैं। एक सौ बहत्तर। भजन के समय ऊँघ या नींद के प्रति सावधान रहना चाहिए। अगर अभ्यास के शुरू में ही झपकियाँ आने लगें तो अभ्यास शुरू करने से पहले मुँह धो लें। अगर अभ्यास के बीच में ऊँघ आने लगे तो थोड़ा हिल डुल कर अपने आप को सचेत करें, आँखें खोलें और फिर अभ्यास शुरू करें। अगर झपकियाँ आती ही रहें तो उठकर कुछ कदम चल फिरकर फिर से अभ्यास में बैठ जाएँ। ऊँघ तभी आती है जब ध्यान आँखों के केंद्र से नीचे गिर जाता है। अगर ध्यान आँखों के केंद्र पर रहे और पूरी तवज्जो से सिमरन करते रहें तो नींद आने की समस्या हल हो जाएगी। दृढ़तापूर्वक कोशिश करने से अभ्यास के समय ऊँघ या नींद आने की परेशानी ज़रूर दूर हो जाएगी।
एक सौ तिहत्तर। एक बार अपना लेने अथवा नाम देने के बाद सदगुरु अपने शिष्य को कभी नहीं छोड़ते, बल्कि इस मार्ग पर उसकी रहनुमाई के लिए वे हमेशा तैयार रहते हैं। हमारे लिए जो कुछ वे करते हैं, उसे सीमित बुद्धि द्वारा समझ सकना संभव नहीं है। हमसे सिर्फ इतनी ही आशा की जाती है कि हम उनके हुक्म का भक्ति भाव और विश्वास के साथ पालन करें, बाकी सब कुछ वे स्वयं ही कर लेंगे। एक सौ चौहत्तर। आप बगैर दर्द दांत निकलवाने के लिए नोवोकेन के इंजेक्शन लगवा सकते हैं, इसमें कोई आपत्ति नहीं है। आपने अपनी रूहानी तरक्की के बारे में पूछा है। हर एक व्यक्ति की तरक्की की गति अलग अलग होती है। ये पिछले संस्कारों, आज की मेहनत और लगन, अभ्यास में लगाए गए समय, मन की वृत्ति आदि पर निर्भर रहती है। निराश या हताश न हो, समय आने पर सब कुछ हो जाएगा। आपको अंदर केवल अंधेरा ही दिखाई देता है क्योंकि अभी तक आपकी चेतनता अर्थात सुरत अंतर में एकाग्र नहीं हुई है। जैसे जैसे आप सिमरन द्वारा शरीर को खाली करके सुरत को समेट कर तीसरे तिल में लाएंगे, आपको प्रकाश की चमक दिखाई देने लगेगी। प्रगति की रफ्तार को तेज करने का एक उपाय मन ही मन हर वक्त पांच नाम का सिमरन करते रहना है, खासकर जब फुर्सत हो या किसी ऐसे कार्य में लगे हों जिसमें पूरे ध्यान की ज़रूरत ना हो, जैसे दफ्तर में या स्टेशन पर प्रतीक्षा करते समय, रेल या मोटर में आते जाते समय या इसी प्रकार कहीं भी और किसी भी समय। इस तरह सिमरन करते समय न तो किसी का ध्यान आपकी ओर जाता है और ना ही किसी प्रकार की टीका टिप्पणी की चिंता होती है। परंतु जैसे ही कोई ऐसा काम करना हो जिसमें पूरे ध्यान या एकाग्रता की आवश्यकता हो, तो आप सिमरन बंद करके उस काम को निपटा लें। इस प्रकार निरंतर सिमरन करते रहने से जब आप नियत समय पर अभ्यास में बैठते हैं तो एकाग्रता जल्दी प्राप्त होती है।